नमस्ते, मेरा नाम है Charu Singh और आज हम बात करेंगे कि औरतों के खिलाफ होने वाले अपराधों के लिए क्या कानूनी प्रावधान मौजूद हैं। देखिए, हमारे देश में दो हज़ार एक से दो हज़ार अठारह के बीच में पंद्रह लाख से ज़्यादा रेप के मामले आए थे। ये रिपोर्टेड मामले थे, तो सोचिए कि अनरिपोर्टेड मामलों का नंबर कितना होगा। और अगर एक बार हम रेप के मामले को साइड में रख दें तो न जाने कितने ऐसे अपराध होते हैं जैसे स्टॉकिंग, साइबर क्राइम, हैरेसमेंट, छेड़खानी या फिर किसी और तरह का अपराध जिनके बारे में सही कानूनी प्रावधान क्या है लोगों को मालूम भी नहीं होता। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे और बताएंगे कि अगर किसी के साथ ऐसा कोई अपराध होता है तो उस आरोपी को कितनी सज़ा मिलनी चाहिए और आपको इंसाफ किस तरह मिलेगा। अगर कोई आदमी किसी महिला की मॉडेस्टी को आउटरेज करने वाला बिहेवियर उसके साथ करता है, बर्ताव करता है, या उसे कोई ऐसा शब्द कहता है या उसकी तरफ ऐसा कोई इशारा करता है, तो ये ipc की धारा पाँच सौ नौ के अंतर्गत एक कानूनी अपराध है। देखिए, मान लीजिए आप एक बस स्टॉप पे हैं, कोई आपको देख के सीटी बजाता है या घूरता रहता है आपको अनकंफर्टेबल करने के लिए, या कोई गंदा इशारा करता है, तो ये काम एक अपराध है और इसके लिए उसे एक साल तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। एक और बहुत बड़ी समस्या है स्टॉकिंग की, जिसका मतलब है पीछा करना, और इसके बारे में कानूनी प्रावधान ipc के सेक्शन तीन सौ चौवन डी में मौजूद है। देखिए, स्कूल, कॉलेज या अपने वर्क प्लेस से वापस घर लौटते वक्त या घर से वहाँ जाते वक्त या रास्ते में कोई भी आपका पीछा करता है या फिर आपके मना करने के बाद भी आपसे बातचीत बढ़ाने की कोशिश करता है या आपके ये स्पष्ट करने के बाद कि उसके एडवांसेस में आपको कोई इंटरेस्ट नहीं है, आपका पीछा करना नहीं छोड़ता है, या इंटरनेट पे आप क्या कर रहे हैं इस बात की निगरानी करता है या वहाँ आपका पीछा करता है और आपको बार बार मैसेज करके परेशान करता है, तो उसे स्टॉकिंग कहा जाता है। इसके खिलाफ एक सख्त कानूनी प्रावधान ipc में मौजूद है। अगर कोई इंसान पहली बार ये काम आपके साथ या किसी के साथ करता है तो उसे तीन साल तक की सज़ा होगी और इसी अपराध को दोहराने पर उसे पाँच साल तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। अब बात करते हैं औरतों के खिलाफ होने वाले साइबर क्राइम्स यानी उन अपराधों की जो कि इंटरनेट के द्वारा औरतों के खिलाफ किए जाते हैं। देखिए, अगर कोई भी व्यक्ति आपकी कोई भी प्राइवेट पिक्चर्स, वीडियोस या प्राइवेट कंटेंट यानी प्राइवेट पार्ट्स का कंटेंट कहीं भी डिस्ट्रीब्यूट करता है, पब्लिश करता है या अपने डिवाइस से किसी और की डिवाइस पर भेजता है, तो ये एक कानूनी अपराध है जिसके लिए उसे तीन साल तक की सज़ा हो सकती है। यही अगर आपका सेक्सुअली एक्सप्लिसिट यानी आपत्तिजनक कंटेंट कोई किसी वेबसाइट पर पब्लिश करता है तो उसे पहली बार ये काम करने पर पाँच साल तक की सज़ा हो सकती है और इसी अपराध को दोहराने पर सात साल तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। अगर कोई आदमी किसी औरत पर किसी तरह का असॉल्ट या क्रिमिनल फोर्स करता है उसकी मॉडेस्टी को आउटरेज करने के लिए यानी उसकी इज्जत या उसकी रिस्पेक्ट को अपमानित करने के लिए, तो ये I P C की धारा तीन सौ चौवन के अंतर्गत एक कानूनी अपराध है। यानी कोई भी अगर किसी महिला के साथ किसी तरह की ज़ोर ज़बरदस्ती करता है, उसका हाथ पकड़ता है या कुछ ऐसा कार्य करता है उसकी मॉडेस्टी को आउटरेज करने के लिए, तो उसे दो साल तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। पिछले कुछ सालों में औरतों के खिलाफ होने वाले अपराधों में एक सबसे ज़्यादा बढ़ता हुआ अपराध है एसिड अटैक का, यानी तेज़ाब से किसी औरत पर हमला करने का। इस अपराध के लिए एक इंसान को दस साल से लेके उम्र कैद तक की सज़ा हो सकती है और ऐसे अपराध करने की कोशिश करने में उसे पाँच साल से सात साल तक की सज़ा हो सकती है। और अगर किसी महिला के खिलाफ ये अपराध किया गया है तो उसे कम से कम तीन लाख रुपए तक की कंपनसेशन मिलनी चाहिए। हमारे समाज में एक पेट्रियार्कल सोसाइटी है, यानी पितृसत्ता चलती है, जिसका सबसे गंभीर सच है घरेलू हिंसा। तो ये घरेलू हिंसा I P C की धारा चार सौ अट्ठानवे ए के अंतर्गत कानूनी अपराध है। यानी किसी भी महिला का पति या उसके पति का रिश्तेदार अगर उसके साथ किसी तरह की हिंसा करता है, किसी भी तरह की मानसिक या शारीरिक कष्ट को उसे देता है, तो ये एक कानूनी अपराध है जिसके लिए उसे तीन साल तक की सज़ा हो सकती है। अब बात करते हैं सेक्सुअल हैरेसमेंट की, जो कि I P C यानी इंडियन पीनल कोड की धारा तीन सौ चौवन ए के अंतर्गत एक कानूनी अपराध है। देखिए, अगर कोई भी आदमी किसी महिला की तरफ कोई भी अनवेलकम फिजिकल कांटेक्ट बनाता है या शारीरिक कांटेक्ट बनाता है या फिर उसकी तरफ कोई भी ऐसे सेक्सुअल फेवर्स मांगने की कोशिश करता है, तो वो एक कानूनी अपराध है जिसके लिए उसे तीन साल तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। और यही अगर वो व्यक्ति एक महिला की तरफ कोई भी सेक्सुअली गलत रिमार्क्स करता है या फिर उसे हैरेस करने वाले रिमार्क्स पास करता है, तो उसे एक साल तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। अब बात करते हैं रेप के अपराध की। इस अपराध का नंबर हमारे देश में हर साल बढ़ता जा रहा है। आए दिन आप अपने न्यूज़पेपर्स में या टीवी में ऐसे बड़े बड़े रेप केसेस के बारे में सुनते हैं, जैसे दो हज़ार बारह का निर्भया कांड, हैदराबाद रेप केस या उत्तर प्रदेश में हुआ उन्नाव या कठुआ रेप केस। इन सारे रेप केसेस की परिभाषा सेक्शन तीन सौ पचहत्तर ऑफ I P C के अंतर्गत दी गई है। यानी अगर कोई भी आदमी किसी महिला की मर्जी के बिना, उसके कंसेंट के खिलाफ या ज़ोर ज़बरदस्ती से या धमका के उसका कंसेंट लेकर या फिर मानसिक संतुलन खराब होने पर उसका कंसेंट लेकर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाता है, तो उसने रेप का अपराध किया है। यहाँ पर यह देखना ज़रूरी है कि पूरी पेनिट्रेशन की ज़रूरत नहीं है रेप के अपराध होने के लिए। किसी भी हद तक पेनिट्रेशन हो, यानी कोई भी इस तरह की हरकत हो, तो उसे रेप माना जाएगा। इसके लिए एक आदमी को दस साल से लेकर उम्र कैद तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है।
और अगर ये अपराध कोई आर्म्ड फोर्सेस का मेंबर, कोई पुलिस ऑफिसर, कोई पब्लिक सर्वेंट, किसी जेल या हॉस्पिटल का स्टाफ मेंबर करता है तो भी उसे दस साल से लेकर उसकी ज़िंदगी ख़त्म होने तक उम्र कैद की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। अगर अपराधी के इस क्रूर अपराध की वजह से एक महिला की मृत्यु हो जाती है या फिर वो एक वेजिटेटिव स्टेट में पहुंच जाती है जहां उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी वो एक आम इंसान की तरह नहीं बिता सकती, तो ऐसे में उस व्यक्ति को बीस साल से लेके उम्र कैद तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। यही अगर ये अपराध एक बारह साल तक की माइनर लड़की के साथ हो तो उस व्यक्ति को, अपराध करने वाले व्यक्ति को चौदह साल से लेके उम्र कैद तक की सज़ा हो सकती है। अगर ये अपराध बारह साल तक की माइनर लड़की के साथ एक ग्रुप, एक समूह मिलकर करता है तो उस ग्रुप के हर एक इंसान को बीस साल से लेके उम्र कैद तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। इस सज़ा में जो जुर्माना भरा जाएगा वो इतना होना चाहिए कि उस पीड़िता की मेडिकल एक्सपेंसेस और रिहैबिलिटेशन की कॉस्ट निकल जाए और वो सारा फाइन उस पीड़िता को ही मिलेगा। ये सभी अपराध बहुत ही संगीन हैं और किसी भी महिला के लिए कई सारे मानसिक और शारीरिक कॉन्सिक्वेंसेस लेकर आते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इन अपराधों के खिलाफ सही कानूनी कार्रवाई हो और हमारी कानून व्यवस्था महिलाओं की ज़िंदगी को और बेहतर बनाने के बारे में सोचे। अगर किसी महिला के साथ ये अपराध होते हैं तो उसे पुलिस स्टेशन जाकर भी अपनी रिपोर्ट लिखने की ज़रूरत नहीं है, वो अपनी बात को एक ईमेल के द्वारा पुलिस तक पहुंचा सकती है। और ऐसी आगे की जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ सिर्फ और सिर्फ Live Law पर।